Hello friends, Asha Pande dot com में आपका स्वागत है। समर सीज़न आ चुका है और इसी के साथ शुरू होता है एनर्जी लॉस। बच्चे फ्रूट्स खाते नहीं हैं, इसीलिए मैं उनके लिए लेकर आई हूँ एनर्जी से भरपूर फ्रूट popsicles. यहाँ मैंने लिया है वन बाउल ऑफ Watermelon, इसे ब्लेंडर में डाल दिया है। वन Table spoon Honey लिया है, Honey की जगह आप Sugar भी ले सकते हैं। One fourth glass of water डालेंगे। ब्लेंड करने के बाद इसे फ़िल्टर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इसमें सीड्स भी होते हैं। देखिए हमारा Watermelon पॉप्सिकल रेडी होने के लिए मोल्ड में जा रहा है। ये मोल्ड आपको किसी भी सुपरमार्केट से मिल सकता है। अब यहाँ मैंने लिया है black grapes, one bowl of black grapes, उसमें one table spoon honey, one fourth glass of water और इसे भी हम अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे। ब्लेंड करने के बाद फ़िल्टर करना बहुत ज़रूरी है जिससे ये पल्प अलग हो जाएगा। पल्प अलग करने के बाद इसे भी हम हमारे Ice Cream Mold में फिल कर देंगे। देखिए कितना सुंदर कलर दिख रहा है इसका। अब मैंने यहाँ लिया है one bowl of green grapes, one table spoon honey, one fourth glass of water. इसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप अगर मेरी रेसिपी को पसंद करें तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और वीडियो पर लाइक और कमेंट भी दीजिए। यहाँ अब हम इसे Green grape जूस को भी मोल्ड में डाल दे रहे हैं और इसके बाद अब मैं बनाने जा रही हूँ Pineapple पॉप्सिकल। इसमें भी मैंने लिया है one table spoon honey, one fourth glass of water. इसे ब्लेंड कर लिया है और अब हम इसे भी फ़िल्टर कर लेंगे। इसे मैं ओवरनाइट रखने वाली हूँ। आप चाहे तो सेवन टू एट आवर्स में भी रेफ्रिजरेट करके यूज़ कर सकते हैं। ओवरनाइट हो चुकी है, रात भर के बाद हमने निकाला है। पाँच सेकंड के लिए हम इसे नॉर्मल पानी में डाल रहे हैं और अब इसे हम निकालेंगे। ये देखिए हमारे popsicles बनके तैयार हैं और ये बहुत सुंदर दिख रहे हैं। बच्चे इसे देखकर तुरंत खाने के लिए तैयार होंगे। देखिए ये है Watermelon पॉप्सिकल, ये है Green grape, ये Black Grape और ये है हमारा Pineapple ice cream popsicle.